तो दोस्तों, बीते कुछ महीनों से तेजस एयरक्राफ्ट काफ़ी अधिक चर्चा का विषय बना हुआ है। और दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट है, ये चर्चा का विषय इसलिए बना हुआ है क्योंकि बताया जा रहा है कि कई सारे देश इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के लेके जहाँ पे इंटरेस्टेड है तो वहीं पे भारत को जल्दी तेजस एयरक्राफ्टों को लेके बड़े डील के ऊपर हस्ताक्षर करने का मौका मिल सकता है। ऐसे में दोस्तों, सब लोगों के मन में ये भी सवाल है कि तेजस एयरक्राफ्टों में ऐसा क्या खासियत है जिसकी वजह से इतने सारे देश इन एयरक्राफ्टों को पसंद कर रहा है। हालाँकि ये हल्के वज़न के एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिससे अधिक क्षमताशाली एयरक्राफ्ट दुनिया के बड़े बड़े देश जैसे कि अमेरिका, फ्रांस और रशिया जैसे देशों के पास है। पर फिर भी दुनिया में तेजस एयरक्राफ्टों का चाहत इतना अधिक क्यों है? दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि भारत के प्राइड कहे जाने वाले तेजस एयरक्राफ्टों के जो इंडिजीनियस हथियारों के पैकेज है और इंडिजीनियस कंपोनेंट है, उसी ने ही इन एयरक्राफ्टों को इतना महत्वपूर्ण कैसे बना दिया और कैसे ये इंडिजीनियस हथियार दुश्मन के ऊपर जीत हासिल करने में सबसे बड़ा भूमिका निभाएगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, Light Combat Aircraft या फिर कहे तो LCA Tejas Indian air force के लिए स्वदेशी तरीके से बनाया गया एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिसे Indian Air Force को आत्मनिर्भर भारत के संकल्प के तहत आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत का पहला कदम के रूप में देखा जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो एयरक्राफ्ट है, ये single engine multirole supersonic fighter jet है, जिसे हाल ही में बड़े मात्रा में Indian Air Force की तरफ़ से ही केवल मात्र नहीं खरीदा गया है, लेकिन बताया जा रहा है कि Indian Air Force के बाद अब कई सारे देश इसे खरीदने को लेकर काफ़ी अधिक इंटरेस्टेड है और उनके तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को बारीकी से देखा जा रहा है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के चाहत के पीछे जो मेन कारण है वो है एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले एवियोनिक्स, सेंसर्स और फ़्लाइट कंट्रोल सिस्टम, जो एक तरीके से देखा जाए तो संपूर्ण इंडिजीनियस है। दोस्तों, वैसे तो अगर देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों को डेवलप करने के लिए भारत को लंबा इंतज़ार करना पड़ा और एक लंबे समय के बाद ही एयरक्राफ्ट को तैयार करना संभव हो पाया है। तो वहीं पे इस कारण की वजह से काफ़ी बार विदेशी मीडिया में इन एयरक्राफ्टों को लेके प्रोपागेंडा भी किया गया, खास करके पाकिस्तानी मीडिया में। पर दोस्तों, स्वदेशी तरीके से एयरक्राफ्ट को अगर संपूर्ण रूप से अपने ही बलबूते पे डिज़ाइन और डेवलप करना हो तो इतना लंबा समय तो अवश्य लगता है। वहीं पे अगर देखा जाए तो पाकिस्तान जैसे देश जो केवल मात्र अन्य देश से एयरक्राफ्टों को हासिल करके कलर कर रहा है, वो अगर भारत के डेवलपमेंट को लेकर तंज कसता है तो ये हंसने का ही बात है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो तेजस एयरक्राफ्टों को सत्तर प्रतिशत इंडिजीनियस कॉम्पोनेंटों से भारत के द्वारा निर्माण किया गया है, तो वहीं पे अगर देखा जाए तो एयरक्राफ्टों के जो हथियारों की संख्या है इसमें भी बड़े मात्रा में इंडिजीनियस हथियार है। तो तेजस एयरक्राफ्टों के अगर इंडिजीनियस कॉम्पोनेंटों को देखा जाए तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण है इसके सोफिस्टिकेटेड ईडब्ल्यू सूट, मतलब इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट। दोस्तों, तेजस जैसे एयरक्राफ्ट को दुनिया के सबसे आधुनिक कहे जाने वाले टेक्नोलॉजी से लैस किया जा रहा है, जिनमें इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम भी शामिल है। दोस्तों, तेजस में जो सोफिस्टिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट का इस्तेमाल किया गया वो असल में defence research and development organisation के शाखा डिफेंस एवियोनिक्स रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट की तरफ़ से डेवलप किया गया है। और दोस्तों, ये जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट है ये असल में राडर वार्निंग रिसीवर और जैमर दोनों से ही लैस है। और दोस्तों, इन दोनों चीजों के फ़ंक्शन को एकत्रित करके एक unified electronic warfare technology Bharat के तरफ़ से तेजस एयरक्राफ्टों के लिए ही बनाया गया है।
और दोस्तों, इस तरीके के सिस्टम का इस्तेमाल करने का मतलब यह है कि पायलट पहले से ही दुश्मन के एयरक्राफ्ट के रेडर के जो थ्रेट है उसे डिटेक्ट कर लेगा और साथ ही साथ जैमर का इस्तेमाल करके आसानी से दुश्मन के इक्विपमेंटों को जैम भी कर सकेगा। हालाँकि इसके अलावा एयरक्राफ्ट में जो एडवांस सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर का इस्तेमाल किया गया है, इसके इस्तेमाल करके ये एयरक्राफ्ट दुश्मन के fire control radar, acquisition radar, anti aircraft artillery, airborne multi role radar से अपने आप को बचा सकता है। दोस्तों, इसे संपूर्ण रूप से स्वदेशी तरीके से ही हैदराबाद स्थित इस रिसर्च लेबोरेटरी में तैयार किया गया है और अब इन्हें तेजस एयरक्राफ्ट में इंटीग्रेट भी कर लिया गया है। तेजस एयरक्राफ्टों में इस तरीके के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टमों को इंटीग्रेट करने के बाद Indian Air Force का तेजस एयरक्राफ्ट पहला ऐसा एयरक्राफ्ट बन चुका है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट के रूप में रैडर वार्निंग और जैमिंग इक्विपमेंट एक साथ फिटेड है। दोस्तों, दूसरा इंडिजीनियस महत्वपूर्ण कंपोनेंट है Uttam active electronical scan array radar. दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क वन ए वर्जन में इंडिजीनियसली डेवलप किया हुआ Uttam active electronical scan array radar को लगाया जाना है। हालाँकि दोस्तों, एयरक्राफ्टों के जो पहले कुछ मॉडल है, मतलब पहले एक या डेढ़ स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों में Israeli ELTA E L M two zero five two active electronical scan array radar को लगाया जाएगा, तो वहीं पे बाकी सभी मॉडलों में Uttam active electronical scan array रडारों के मार्क वन वर्जनों को लगाया जाएगा। दोस्तों, इस रडार का डेवलपमेंट असल में बैंगलोर स्थित defence research and development organisation के electronic and radar development establishment की तरफ से किया गया है और Uttam active electronically fire control radar असल में highly compact modular state of the art sensors है जो पायलट को हर तरीके के सिचुएशनल अवेयरनेस दे सकेगा। और दोस्तों, आपको जान लेना चाहिए कि ये जो रडार है ये 95% इंडिजीनियस और इसमें केवल मात्र एक ही इंपोर्टेड कंपोनेंट का इस्तेमाल किया गया है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो रडार है इसका रेंज 100 किलोमीटर से अधिक है, जबकि ये एक साथ हवा में 50 से अधिक टारगेटों को ट्रैक करने में सक्षम है और ये चार टारगेटों को हवा में एक साथ एंगेज करने में भी सक्षम है। हालाँकि दोस्तों, इन इंडिजीनियस महत्वपूर्ण कंपोनेंटों के अलावा एयरक्राफ्टों में कई तरीके के अन्य कंपोनेंटों का भी इस्तेमाल किया गया है, जिनमें एयरक्राफ्टों के नोज कोन सिस्टम से शुरू करके एयरक्राफ्टों के cockpit system, canopy, landing gear से शुरू करके एयरक्राफ्ट के टेल सेक्शन और अन्य इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम भी शामिल है। जबकि दोस्तों, अगर एयरक्राफ्ट के सबसे बेहतरीन इंडिजीनियस हथियारों को देखा जाए तो इसमें अस्त्र सीरीज के हथियारों का इस्तेमाल का इरादा इंडिया के तरफ से बनाया जा चुका है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि अस्त्र असल में डीआरडीओ की तरफ से Indian Air Force के लिए डेवलप किया गया पहला state of the art beyond visual range air to air missile है, जिसमें एक्टिव रेडर होमिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है। और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो मिसाइल है ये 110 किलोमीटर के रेंज में टारगेटों को न्यूट्रलाइज कर सकता है और Indian Air Force के एयरक्राफ्टों को एक बेहतरीन स्टैंड ऑफ रेंज दे सकता है। और इस रेंज से Indian Air Force के एयरक्राफ्ट अस्त्र मार्क वन मिसाइलों का इस्तेमाल करके अन्य देशों के फाइटर एयरक्राफ्ट से शुरू करके अन्य थ्रेट जैसे कि मिसाइल और अन्य ट्रांसपोर्ट एवैक्स एयरक्राफ्टों को मार गिरा सकेगा। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि तेजस एयरक्राफ्टों में अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को इंटीग्रेट करना शुरू कर दिया गया है और मलेशिया के टेंडर में अस्त्र मिसाइलों के इंटीग्रेशन को भी एक महत्वपूर्ण अचीवमेंट के रूप में देखा जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, अस्त्र मिसाइलों को लेकर बताया यह भी जा रहा है कि हल्के वजन के इस तरीके के एयरक्राफ्टों में इतने लंबे दूरी तक मार्क करने वाले मिसाइल अब तक इस्तेमाल नहीं हुआ है, जिस वजह से अगर इस कैटेगरी के अन्य एयरक्राफ्टों के साथ तेजस एयरक्राफ्टों का मुकाबला है तो तेजस एयरक्राफ्ट लंबे दूरी से उन एयरक्राफ्टों को पहले डिटेक्ट भी कर सकेगा और पहले मार भी गिरा सकेगा, इवन अपने आप को सुरक्षित डिस्टेंस में भी रख सकेगा।
अस्त्र मिसाइल के बाद दूसरे महत्वपूर्ण मिसाइल है रुद्रम। दोस्तों, रुद्रम असल में इंडिया की तरफ़ से पहली बार डेवलप किया हुआ एंटी रेडिएशन मिसाइल है और एक एंटी रेडिएशन मिसाइल असल में एक ऐसा मिसाइल होता है जो दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टमों से निकलने वाले राडार सिग्नेचरों को ट्रैक करते हुए उसके ऊपर हमला कर सकता है और बेसिकली इसे दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम या फिर कहे तो anti SS aerial denial capability को ही तबाह करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, रुद्रम वन को new generation anti radiation missile भी कहा जाता है और आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये लगभग हर तरीके के राडार सिग्नेचर को ट्रैक कर सकता है, चाहे वो कम्युनिकेशन राडार से निकलने वाले सिग्नेचर हो या फिर ट्रैकिंग राडार हो। रिपोर्ट के मुताबिक रुद्रम वन ढाई किलोमीटर के रेंज में काम कर सकते हैं और इसका रफ्तार करीबन मार्क टू मतलब ध्वनि के रफ्तार के मुकाबले में दुगना है। दोस्तों, तीसरा महत्वपूर्ण हथियार है स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन असल में डीआरडीओ की तरफ़ से डेवलप किया हुआ एक प्रिसिशन गाइडेड बॉम्ब है, जिसका इस्तेमाल करके दुश्मन के एयरफील्डों को तबाह किया जा सकता है। दोस्तों 125 किलोग्राम के ये जो हथियार है, ये दुश्मन के ग्राउंड बेसेस को बेहतरीन ढंग से तबाह करने में सक्षम है। इवन ग्राउंड में स्थित दुश्मन के अन्य इक्विपमेंटों को भी तबाह कर सकता है, जैसे कि bunker radar, runway, taxi track जैसे दुश्मन के इंस्टॉलेशन। इंडिजिनियसली डेवलप किया हुआ ये हथियार 100 किलोमीटर के डिस्टेंस से काम कर सकता है और इसमें इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, इस तरीके के हथियार अति आवश्यक हथियार था क्योंकि इसका जो रेंज है ये एक स्टैंड ऑफ़ रेंज है और दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो इतने स्टैंड ऑफ़ रेंज से अगर इन हथियारों को दागा जाता है तो दुश्मन के ग्राउंड हथियारों से एयरक्राफ्टों को भी बचाया जा सकेगा। ऊपर से दोस्तों, ये एक प्रिसिशन गाइडेड म्यूनिशन होने के कारण ये 100 परसेंट पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ हिट करता है और दुश्मन के फॉरवर्ड लोकेशन में स्थित एयर बेसेस को तबाह कर सकता है। हालाँकि दोस्तों, इसके अलावा इसका दूसरा महत्व तो ये है कि ये काफ़ी अधिक सस्ता है और मिसाइल या फिर इस तरीके के अन्य बंकर बस्टर बमों के मुकाबले में ये सस्ता होने के कारण इसका इस्तेमाल भारी भरकम तरीके से भी एयरक्राफ्टों के द्वारा किया जा सकता है। हल्के वज़न के होने के कारण एक से अधिक ऐसे बमों को तेजस जैसे एयरक्राफ्टों में लगा जा सकता है और ताबड़तोड़ हमला भी किया जा सकता है। हालाँकि दोस्तों, डीआरडीओ की तरफ़ से तेजस एयरक्राफ्टों में इंडिजीनियस बॉम्ब्स के रूप में और भी कई तरीके के हथियारों को इस्तेमाल करने का इरादा रखा जा रहा है, जिनमें प्रिसिशन गाइडेड म्यूनिशन के रूप में हाई स्पीड लो ड्रैग श्रेणी के बॉम्ब्स जैसे कि 100 किलोग्राम 250 किलोग्राम 450 किलोग्राम और 500 किलोग्राम के बॉम्ब का इस्तेमाल का इरादा रखा जा रहा है। साथ ही साथ डीआरडीओ के सुदर्शन गाइडेड बॉम्ब भी शामिल है और इसके अलावा बताया यह भी जा रहा है कि इसमें डीआरडीओ के ग्लाइड बॉम्ब का भी इस्तेमाल किया जाएगा। भविष्य में इसमें ब्रह्मोस मिसाइलों को भी लगाने का तैयारी किया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक ब्रह्मोस एनजी मतलब ब्रह्मोस मिसाइलों के जो छोटे संस्करण को तैयार किया जा रहा है, इसे तेजस एयरक्राफ्टों में डिप्लॉय किया जाएगा। दोस्तों, इन हथियारों की कैपेबिलिटी को देखते हुए ही कई सारे देश तेजस एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है, क्योंकि इस तरीके के छोटे आकार के एयरक्राफ्ट इतने भारी भरकम और इतने बेहतरीन ढंग के हथियारों से लैस हो सकता है, ये अब तक दुनिया को पता नहीं था। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि इस तरीके के अगर अन्य एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये कुछ गिने चुने हथियारों को ही कैरी कर सकता है और छोटा मोटा स्ट्राइक को ही अंजाम दे सकता है, लेकिन तेजस एयरक्राफ्ट एक प्रॉपर फाइटर एयरक्राफ्ट के जैसे लगभग हर तरीके के हथियार, इवन स्टैंड ऑफ़ हथियार से शुरू करके लॉन्ग रेंज तक मार्क करने वाले हथियारों को भी कैरी करने में सक्षम है, जिस कारण इसे कई सारे देश अब पसंद कर रहा है। हालाँकि दोस्तों, अनऑफिशियल कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि शायद नेक्स्ट महीने भारत और मलेशिया के बीच में तेजस एयरक्राफ्टों को लेकर एक समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हो।
हालांकि ये कंफर्म नहीं है, लेकिन दावा किया जा रहा है कि नेक्स्ट महीने में मलेशिया के कुछ वरिष्ठ अधिकारी भारत के दौरे पे आ सकते हैं और उस दरमियान ही इस डील के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।